दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान इससे रिलेटेड जो है इम्पोर्टेंट फोर्टी प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम से railway, group D, SSC, UP police, लेखपाल और आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है इसे ज़रूर से ऑन कर दें, ठीक है। और ये टोटल जो फोर्टी प्लस क्वेश्चन है, आप इनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, एक विलयन चौक पाउडर के साथ अभिक्रिया करने पर एक गैस का निर्माण करता है जिसे चूने जिससे चूने के पानी का रंग दूधिया हो जाता है। उस विलयन में क्या है? एक विलयन चौक पाउडर के साथ अभिक्रिया करने पर एक गैस का निर्माण करता है जिससे चूने के पानी का रंग दूधिया हो जाता है। उस विलयन में क्या है? तो देखिए, उस विलयन में है H C L. H C L यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्या है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, आपको याद रखना है। डी आंसर हो जाएगा। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की बात करें तो देखिए, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को म्यूरेटिक अम्ल भी कहते हैं। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को म्यूरेटिक अम्ल भी कहते हैं। ऑप्शन सी में जो एन ए सी एल दिया हुआ है, ऑप्शन सी में जो एन ए सी एल दिया हुआ है तो ये साधारण नमक का रासायनिक सूत्र है। और ऑप्शन ए में M G O H two जो दिया हुआ है इसको मिल्क ऑफ मैग्नेशिया कहते हैं। अम्ल धातु से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस देता है। अम्ल धातु से अभिक्रिया कर लवण तथा हाइड्रोजन गैस देता है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, मीथेन का प्रतीक क्या है? तो देखिए, मीथेन का प्रतीक है C H four. C H four methane का प्रतीक है, बी आंसर हो जाएगा। मीथेन को मार्श गैस भी कहते हैं। मीथेन स्वसंयोजक यौगिक है। इसका प्रमुख स्रोत है मवेशियों का मुख, दलदली भूमि एवं धान का खेत से जो है मीथेन गैस निकलता है। कोयले खदानों कोयले खदानों में विस्फोटक मतलब विस्फोट का मुख्य कारण है मीथेन, ठीक है। कोयला खदानों में विस्फोट का मुख्य कारण क्या है? मीथेन है। मीथेन एल्केन श्रेणी का प्रथम यौगिक है। एल्केन का सामान्य सूत्र क्या है? तो देखिए, एल्केन का सामान्य सूत्र है C N H two N plus two. C N H two N plus two जो है ये एल्केन का सामान्य सूत्र है। कंप्यूटर फील्ड में ओ एल ई का विस्तार क्या है, मतलब फुल फॉर्म क्या है ओ एल ई का कंप्यूटर के फील्ड में? तो ऑब्जेक्ट लिंकिंग एंड एम्बेडिंग जो है इसका फुल फॉर्म है। ऑब्जेक्ट लिंकिंग एंड एम्बेडिंग जो है इसका ओ एल ई का फुल फॉर्म है। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, बल की एस आई इकाई यानी एस आई यूनिट क्या है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। न्यूटन जो है बल का एस आई यूनिट है।
बल की सीजीएस इकाई पूछा जाए तो सीजीएस इकाई डाइन है। खगोलीय दूरी व्यक्त करने की इकाई क्या है? प्रकाश वर्ष है। मैग्नेटिक फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है? वेबर है। एक न्यूटन बराबर दस के पावर फाइव डाइन होता है। दाब का एसआई मात्रक क्या है? पास्कल है। दाब का एसआई मात्रक क्या है? पास्कल है। केल्विन पैमाने पर पानी का हिमांक क्या है? केल्विन पैमाने पर पानी का हिमांक क्या है? तो देखिए पानी का हिमांक है दो सौ तिहत्तर point one five kelvin, C answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट अंतरिक्ष यान कब प्रक्षेपित किया गया? भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट अंतरिक्ष यान कब प्रक्षेपित किया गया? तो देखिए ये प्रक्षेपित किया गया उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर है। भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र पृथ्वी है। तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय बने। तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय बने, याद रखना है आपको। कोशिका की खोज किसने की? वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। कोशिका की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने की थी। सी आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे नया नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? भारत का सबसे नया नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? कुंडल कुलम है, कुंडन कुलम है। डी आंसर हो जाएगा। बरगद, बरगद के पेड़ का वनस्पति नाम क्या है? बर, बरगद के पेड़ का वनस्पतिक नाम क्या है? तो देखिए इसका वनस्पतिक नाम है फाइकस बघलेंसिस। फाइकस बघलेंसिस जो है इसका वनस्पतिक नाम है बरगद का। सी आंसर हो जाएगा। व्यापगत का सिद्धांत नीति किसने तैयार की थी? व्यापगत का सिद्धांत नीति किसने तैयार की थी? तो देखिए ये तैयार की थी लॉर्ड डलहौजी ने। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इलेक्ट्रॉनिक रूप से सामान खरीदना या बेचना डैश नाम से जाना जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक रूप से सामान खरीदना या बेचना इसको क्या बोला जाता है? ई कॉमर्स, ई कॉमर्स बोला जाता है। बी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अंग्रेजों ने मैसूर के साथ कितने युद्ध लड़े थे? तो देखिए अंग्रेजों ने मैसूर के साथ जो है ये चार युद्ध लड़े थे। चार युद्ध, चार आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। ठीक है, अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने मैसूर के साथ लड़े थे चार युद्ध। ठीक है, पहला मैसूर युद्ध सत्रह सड़सठ से उनहत्तर तक चला था, दूसरा सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक, तीसरा सत्रह सौ नब्बे से बानवे तक और चौथा आंग्ल मैसूर जो युद्ध हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। आपको याद रखना है, चार मैसूर युद्ध अंग्रेजों ने लड़े थे मैसूर से। ठीक है, नोबेल पुरस्कार कितनी श्रेणियों में दी जाती है? नोबेल पुरस्कार कितनी श्रेणी, नोबेल पुरस्कार की कितनी श्रेणियाँ होती है? छः श्रेणियाँ होती है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। छः श्रेणियाँ यहाँ पर हमने लिख रखे हैं। साहित्य के क्षेत्र में उन्नीस एक से दिया जा रहा है, भौतिकी के क्षेत्र में इसमें भी उन्नीस सौ एक से दिया जा रहा है। रसायन के क्षेत्र में उन्नीस सौ एक, इसमें भी उन्नीस सौ एक से दिया जा रहा है। चिकित्सा विज्ञान में उन्नीस सौ एक से दिया जा रहा है। शांति के क्षेत्र में उन्नीस सौ एक, एक से दिया जा रहा है। और अर्थ अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर से दिया जा रहा है। आपको याद रखना है। फेसबुक के संस्थापक कौन है? फेसबुक के संस्थापक कौन है? Mark Zuckerberg. फेसबुक के संस्थापक कौन है? मार्क जुकरबर्ग, ठीक है। और इसका अभी हाल ही में नाम जो है चेंज किया गया है मेटा। मेटा जो है इसका अभी हाल ही में इसका नाम बदलकर मेटा रखा गया है, आपको याद रखना है। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक पूछा जाए बिल गेट्स है। ईमेल के आविष्कारक रे टॉमलिंसन, ईमेल के आविष्कारक हैं। यूट्यूब के संस्थापक पूछा जाए जावेद करीम, चाड हले और स्टीव चेन, ठीक है। इन्होंने यूट्यूब की स्थापना की थी। वर्ल्ड वाइड वेब WWW के आविष्कारक टिम बर्नर्स-ली है, याद रखना है। स्वच्छ भारत मिशन कब शुरू किया गया था? स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2014 को शुरू किया गया था। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। दहेज प्रतिषेध अधिनियम कब लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में। डी आंसर हो जाएगा। सेवेंटीन है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक साक्षर राज्य साक्षर राज्य कौन सा है? तो ये है केरल। केरल में साक्षरता दर सबसे अधिक है। इसके अलावा 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाले पांच राज्य हैं। सबसे ज़्यादा जो साक्षरता वाला राज्य है वो है केरल, इसमें चौरानवे परसेंट साक्षरता दर है। मिजोरम उसके बाद है इक्यानवे पॉइंट तीन परसेंट साक्षरता दर। गोवा में अट्ठासी पॉइंट सेवन वन परसेंट, त्रिपुरा में eighty seven point two percent, Himachal Pradesh में eighty two point eight percent है साक्षरता दर। भारत का न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य भी यहाँ पर हमने लिखे हैं। भारत के न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य, तो सबसे कम जनसंख्या बिहार में sixty three point eight two percent है, उससे ज़्यादा जो है अरुणाचल प्रदेश में sixty five point four percent है, उससे ज़्यादा राजस्थान में है sixty six point one percent, Jharkhand में उससे ज़्यादा है छियासठ पॉइंट फोर परसेंट। याद रखना है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में भारत का साक्षरता दर सेवेंटी फोर पॉइंट जीरो परसेंट है। भारत की साक्षरता दर seventy four point zero percent है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार। कोलेरू झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? कोलेरू झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश में। सी आंसर हो जाएगा। प्रमुख झील और उनके राज्य यहाँ पर हमने लिख रखे हैं। पेरियार झील केरल में है, लोनार झील महाराष्ट्र में है, चिल्का झील उड़ीसा में है, हुसैन सागर झील आंध्र प्रदेश में है, डिडवाना झील राजस्थान में है, लोकटक झील मणिपुर में है, पुलिकट झील तमिलनाडु में है, खुरपाताल झील उत्तराखंड में है। याद रखना है। कौन बच्चे को जन्म देते ही मर जाता है? कौन बच्चे को जन्म देते ही मर जाता है? तो बिच्छू जो है बच्चे को जन्म देते ही मर जाता है, बी आंसर हो जाएगा। गदर पार्टी के सह संस्थापक कौन थे? गदर पार्टी के सह संस्थापक लाला हरदयाल थे, बी आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ इकतीस में निम्नलिखित में से कौन इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे? तो उन्नीस सौ इकतीस में जो है ये वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे, बी आंसर हो जाएगा। सार्क में कितने सदस्य देश हैं? सार्क में कितने सदस्य देश हैं? आठ सदस्य देश हैं, बी आंसर हो जाएगा। सार्क की बात करें तो सार्क का पूरा नाम है, मतलब इसका फुल फॉर्म है the South Asian Association for Regional Cooperation. The South Asian Association for Regional Cooperation जो है इसका फुल फॉर्म होता है। सार्क की स्थापना आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को हुआ था। सार्क का सचिवालय काठमांडू में स्थित है। सार्क का सदस्य देश है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान। टोटल आठ देश जो है सार्क में है। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान आपको याद रखना है। सार्क का आठवां देश कौन सा है? अफगानिस्तान है। सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में ढाका में आयोजित हुआ था, याद रखना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कब किया गया था? तो पहला अधिवेशन जो है दिसंबर अठारह सौ पचासी में किया गया था, डी आंसर हो जाएगा। कांग्रेस की स्थापना अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में बॉम्बे के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में किया गया था। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया। इस अधिवेशन में बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। कांग्रेस के जनक एओ ह्यूम को माना जाता है। कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कोलकाता में अठारह सौ छियासी ईस्वी में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में हुआ था। कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी में मद्रास में बदरुद्दीन तैयब जी की अध्यक्षता में हुआ था। कांग्रेस का चौथा अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में इलाहाबाद में जॉर्ज यूले की अध्यक्षता में हुआ था। कांग्रेस का प्रथम चार अधिवेशन की अध्यक्षता क्रमशः हिंदू, फारसी, मुस्लिम और ईसाई धर्म के व्यक्तियों द्वारा किया गया था। ठीक है, ट्वेंटी फोर है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का गठन कब किया गया था? तो इस समिति का गठन उन्नीस सौ बासठ में किया गया था, बी आंसर हो जाएगा। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का शुभारंभ किसने किया था? तो देखिए इसका शुभारंभ जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किया था, डी आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स है, आर के नारायण का पहला उपन्यास इनमें से कौन सा है? आर के नारायण का पहला उपन्यास इनमें से कौन सा है? तो पहला उपन्यास जो है Swami and friends, Swami and friends जो है इनका पहला उपन्यास है, बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से भूतपूर्व आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? भूतपूर्व आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है?
तो यह है कुचिपुड़ी, ठीक है, आंसर हो जाएगा डी। राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं? राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं? तो देखिए इनमें जो है 250 सदस्य होते हैं, डी आंसर हो जाएगा। और अभी वर्तमान में राज्यसभा में राज्यसभा में वर्तमान में 245 सदस्य हैं। राज्यसभा का गठन अनुच्छेद 80 के अंतर्गत किया गया है। राज्यसभा का गठन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया था। राज्यसभा में सर्वाधिक सदस्य उत्तर प्रदेश से निर्वाचित होते हैं। राज्यसभा संसद का उच्च सदन है, आपको याद रखना है। और राज्यसभा जो है ये एक अस्थायी सदन है, अस्थायी सदन है राज्यसभा। और लोकसभा जो है अस्थायी सदन है। राज्यसभा भंग नहीं किया जा सकता है, जबकि लोकसभा को भंग किया जा सकता है। भारत के संविधान के किस भाग में भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार मौजूद है? तो किस भाग में जो है मौल भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार मौजूद है? भाग तीन में मौजूद है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। यहाँ पर कुछ हमने संविधान के विषय, भाग और अनुच्छेद लिख रखे हैं जो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। संघ और एवं उनके क्षेत्र, संघ और एवं उनके क्षेत्र भारतीय संविधान के भाग एक में और अनुच्छेद एक से चार तक में वर्णित है। नागरिकता की बात करें अनुच्छेद दो में, अनुच्छेद सॉरी भाग टू में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में वर्णित है। मौलिक अधिकार भाग तीन में बारह से पैंतीस तक में उल्लेखित है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक में वर्णित है। संघीय शक्ति का विस्तार अनुच्छेद सॉरी भाग पाँच में अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक में वर्णित है। राज्य शक्ति का विस्तार भाग सिक्स में अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक में वर्णित है। पंचायती राज भाग नौ में अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस अड़ तक में वर्णित है। आपातकालीन उपबंध भाग अठारह में अनुच्छेद दो सौ बावन से तीन सौ साठ में मतलब उल्लेखित है। संविधान का संशोधन प्रक्रिया भाग बीस में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में उल्लेखित है, याद रखना है आपको। सेवा क्षेत्र किस सेवा क्षेत्र किसी अर्थव्यवस्था के डैश का हिस्सा है। सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था के डैश का हिस्सा है, तो ये अर्थव्यवस्था तृतीय क्षेत्र का हिस्सा है, सी आंसर हो जाएगा। ताजमहल परिसर का निर्माण लगभग कब शुरू किया गया था? ताजमहल परिसर का निर्माण कब शुरू किया गया था? सोलह सौ बत्तीस में शुरू किया गया था, डी आंसर हो जाएगा। लक्षद्वीप समूह और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के समुद्र तट सहित भारत के समुद्र तट की लगभग कुल लंबाई क्या है? तो देखिए इसकी जो कुल लंबाई है वो है पचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर।
लक्षद्वीप समूह और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के समुद्र तट सहित भारत के समुद्र तट की लगभग कुल लंबाई क्या है? पचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर है इसकी कुल लंबाई। बी आंसर हो जाएगा। भारत रत्न का प्रावधान कब पेश किया गया था? भारत रत्न का प्रावधान कब पेश किया गया था? उन्नीस सौ चौवन में पेश किया गया था। सी आंसर हो जाएगा। भारत रत्न पुरस्कार को उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता दल सरकार ने बंद कर दिया था। उन्नीस सौ सतहत्तर में इसे जनता दल सरकार ने बंद कर दिया था। उन्नीस सौ अस्सी में कांग्रेस सरकार ने इसे पुनः प्रारंभ किया। ठीक है, सतहत्तर में जनता दल सरकार ने बंद किया बंद किया और उन्नीस सौ अस्सी में कांग्रेस सरकार ने इसे पुनः प्रारंभ किया। भारत रत्न पुरस्कार सर्वप्रथम सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन को दिया गया था। उन्नीस सौ अस्सी में भारत रत्न मदर टेरेसा को दिया गया। भारत रत्न का सबसे बड़ा सिविल पुरस्कार है। भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा सिविल पुरस्कार है। भारत रत्न दो विदेशी नागरिकों को भी दिया जा चुका है। पहला खान अब्दुल गफ्फार खान उन्नीस सौ सतासी में और दूसरा नेल्सन मंडेला उन्नीस सौ नब्बे में इनको दिया जा चुका है विदेशी आदमियों को, मतलब दो विदेशी नागरिकों को दिया जा चुका है सतासी में और नब्बे में, याद रखना है। यदि हम ठोस वस्तु को गर्म करें तो किस भाग में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि होगी? तो ये आयतन में जो है सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि होगी, ये आंसर हो जाएगा। ऋग्वेद के किस मंडल में आर्यों एवं अनार्यों के बीच हुए प्रसिद्ध दशराज युद्ध का वर्णन है? तो दशराज युद्ध का वर्णन जो है ये सप्तम मंडल में है, सातवां मंडल में है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। भारत की सबसे ऊंची चोटी गाडविन ऑस्टिन किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? भारत की सबसे ऊंची चोटी गाडविन ऑस्टिन किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? काराकोरम पर्वत श्रेणी में स्थित है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री से संबंधी निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो मुख्यमंत्री के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला कथन ही गलत है। मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता नहीं करते हैं, गलत है ये कथन। बाकी तीनों करेक्ट हैं। इनकी नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा होती है। यह विधानसभा में बहुमत दल के सदस्य द्वारा चुना जाता है। इसके वेतन एवं भत्तों का निर्धारण राज्य विधानमंडल करती है। तो यहाँ पर ये तीनों करेक्ट है। तो यहाँ पर गलत कथन पूछा था तो पहला ही गलत है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। मानव लार की प्रकृति कैसी होती है? मानव लार की प्रकृति कैसी होती है? अम्लीय होती है। बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने सिखों को सैन्य संप्रदाय में परिवर्तन कर दिया? किस सिख गुरु ने सिखों को सैन सैनिक संप्रदाय में परिवर्तित कर दिया?
तो गुरु हरगोबिंद खुरा गुरु हरगोबिंद ने जो है ये किया था, सिखों को सैनिक संप्रदाय में परिवर्तित कर दिया। सी आंसर हो जाएगा। आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है? किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है? संसद के द्वारा। आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है, संसद के द्वारा बढ़ाई जा सकती है। बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई? भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किसके अंतर्गत हुई? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंतर्गत हुई। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। मनुष्य के पैर के पंजे में कितनी हड्डियां होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनुष्य के पैर के जो पंजे होते हैं, मनुष्य के पैर के जो पंजे होते हैं, ऐसे करके होते हैं ना मनुष्य के पैर के पंजे, ठीक है, तो, तो इसमें जो है ऐसे होते हैं ना पैर के पंजे, तो इसमें कितनी हड्डियां होती है? तो इनके पैर के पंजों में जो है हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 26। याद रखना है 26 हड्डियां होती है। सी आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे लूसेंट सामान्य ज्ञान के important 40 plus question. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। प्लीज़ पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक नहीं करते हैं आप लोग, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है इसे ज़रूर से प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो है आपको टाइम टू टाइम मिल सके। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑन रखें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।